नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel SUCHNA KENDRA पर तमाम शिक्षकों एवं दर्शकों का पुनः स्वागत है। दोस्तों, शिक्षा विभाग से एक बड़ी खबर आ रही है कि राज्य सरकार ने जारी किया आदेश, दो वर्षीय DPE ट्रेंड तिथि से शिक्षकों को, नियोजित शिक्षकों को मिलेगी वित्तीय लाभ और वरीयता का लाभ। तो दोस्तों, इग्नू से सेवाकालीन DPE के दो वर्षीय प्रशिक्षण प्राप्त करने के उपरांत छः माह का संवर्धन कोर्स सफलतापूर्वक पूर्ण करने वाले शिक्षकों को DPE के दो वर्षीय प्रशिक्षण उत्तीर्ण होने की तिथि से प्रशिक्षित वेतनमान देने के संबंध में शिक्षा विभाग ने निकाला आदेश। ज्ञात हो कि प्रदेश के प्रदेश में 2003 से बड़ी संख्या में आवश्यकता अनुसार अप्रशिक्षित शिक्षकों का नियोजन किया गया। इन इसमें से इन इसमें एक लाख बावन हज़ार दो सौ इक्कीस अप्रशिक्षित शिक्षकों को प्रशिक्षित कराने के उद्देश्य से इग्नू के दो वर्षीय DPE कोर्स में नामांकन कराया गया, परंतु एनसीटीई द्वारा बिहार में उक्त DPE कोर्स को मान्यता प्रदान नहीं की गई। इस संबंध में एनसीटीई एवं मानव संसाधन विभाग विकास विभाग भारत सरकार से कई बार पत्राचार किया गया। एनसीटीई के पत्रांक एफ एन उन्नीस दो हज़ार आठ एन सी टी एन सी टी सात चार नौ आठ दिनांक बाईस दो दो हज़ार बारह के द्वारा छः माह के संवर्धन कार्यक्रम की शर्त के साथ इग्नू के DPE एवं छः माह के संवर्धन कार्यक्रम के प्रशिक्षण को मान्यता प्रदान की गई। ट्रेंड वेतनमान देने की तिथि के निर्धारण के संबंध में माननीय उच्च न्यायालय पटना में दायर सी डब्ल्यू जे सी संख्या चौदह छः सौ बावन दो हज़ार बारह कार्तिक जनक एवं अन्य बिहार सरकार एवं अन्य तथा संलग्न वादों में में दिनांक तीन एक दो हज़ार तेरह को अंतिम आदेश पारित किया गया कि DPE के दो वर्षीय प्रशिक्षण उत्तीर्ण को उत्तीर्ण होने पर ट्रेंड माना जाए, परंतु आदेश के विरुद्ध राज्य सरकार द्वारा माननीय सर्वोच्च न्यायालय दिल्ली में एसएलपी दायर संख्या तीन सात छः तीन तीन छः दो बटे दो हज़ार अठारह दायर किया गया, जिसे दिनांक चौदह दो दो हज़ार पंद्रह को खारिज कर दिया गया। इस विषय पर माननीय उच्च न्यायालय पटना ने अनेक याचिका व्यक्तिगत रूप से एवं शिक्षक संघ की ओर से दायर किए गए। इस कारण इस मामले से संबंधित राज्य भर के सभी शिक्षकों के संबंध में निर्णय लिए जाने की आवश्यकता है। उक्त आलोक में DPE के दो वर्षीय प्रशिक्षण के तीनों मालूम उत्तीर्ण करने वाले उपरांत छः माह के संवर्धन कार्यक्रम पूर्ण करने वाले शिक्षकों को दो वर्षीय DPE प्रशिक्षण उत्तीर्ण होने की तिथि से ही प्रशिक्षित वेतनमान देने का आदेश निकाला गया। इस आदेश से राज्य के लगभग एक लाख बावन हजार शिक्षकों को लाभ मिलेगा। ऐसे शिक्षक जो 2003, 2005, 2006 और 2008 में जिसकी बहाली हुई थी।